Welcome back to your channel dear student. Synonym का ये तीसरा वीडियो है, तैयारी शुरू हो चुकी है अगले साल के लिए, यानी कि 2021 के लिए आपके आने वाले Airforce Navy एग्जाम के लिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपके सामने, पहला जो वर्ड लिखा हुआ है ट्रांसपेरेंट, इसका साइनोनिम आपको बताना है। मान के चलना है कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा तो आप क्या करेंगे? आप कुछ नहीं करेंगे, सीधे क्लियर पर टिक लगा देंगे, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सर जी देखिए, ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है पारदर्शक, लेकिन आपने क्लियर क्यों बताया? तो एक बात समझिएगा, पारदर्शक का मतलब ये भी हो सकता है कि अस्पष्ट, यानी कि ट्रांसपेरेंट का मतलब अस्पष्ट और क्लियर का मतलब अस्पष्ट। यहाँ पे एक और आपको शब्द दिख रहा होगा ओपेक, ओपेक दिख रहा है ऑप्शन नंबर बी में। ओपेक का मतलब होता है अपारदर्शी, जिसको अस्पष्ट बोल सकते हैं, तो ये इसका एंटोनिम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर बताना आपको साइनोनिम, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ट्रांसलूसेंट, ट्रांसलूसेंट लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर ए में, इसका मतलब होता है निर्मल या कि फिर स्वच्छ। ऑप्शन नंबर डी भी देख लीजिए, शार्प लिखा हुआ है, शार्प का मतलब होता है तेज। तो उम्मीद है कि आपको इस क्वेश्चन के सभी वर्ड समझ में आ चुके होंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है, देखने में बहुत ईजी है, लिखा हुआ है फ्रूटलेस। फ्रूटलेस का मतलब होता है ऐसी चीज जो फलदायी न हो, जिसको निरर्थक बोल सकते हैं। इसका साइनोनिम हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि यूजलेस। तो यहाँ पर बाकी के जो ऑप्शन है वो काफ़ी इजी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनसफिशियंट लिखा हुआ है, इनसफिशियंट का मतलब होता है अपर्याप्त। बाकी सक्सेसफुल बैरन का मतलब आपको पता है, सक्सेसफुल का मतलब होता है सफलता और बैरन का मतलब होता है बंजर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। लिखा हुआ है ब्लेज। ब्लेज का मतलब सर जी क्या होता है? ब्लेज का मतलब होता है ज्वाला, जिसको आप आग कह सकते हैं, और आग के लिए फायर लिखा जाता है, जो कि आपको पता था लेकिन ब्लेज नहीं पता था। तो ब्लेज का आप इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे अपने दैनिक जीवन में। देखिए जो भी आपके नए वर्ड मिल रहे हैं उनको आप इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो डेफिनेटली आपको याद करना बहुत आसान हो जाएगा। एक और शब्द दिख रहा होगा रेज, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। रेज का मतलब होता है क्रोध, यानी कि फिर एंगर जिसको बोलते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि प्रैग्मेटिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड यहाँ पर आपके सामने। प्रैग्मेटिक का मतलब होता है व्यवहारिक, और व्यवहारिक जिसको आप अपने व्यवहारिक भाषा में प्रैक्टिकल कहते हैं। बोलते हैं ना कि यार ये बंदा बहुत ही प्रैक्टिकली है, मतलब कि बहुत ही प्रैक्टिकल बंदा है, बहुत ही व्यवहारिक बंदा है, प्रैग्मेटिक। तो अब प्रैक्टिकल का प्रयोग नहीं कीजिएगा, अब जब भी आपको बोलना होगा तो बोलना आपकी ये जो बंदा है वो बहुत प्रैग्मेटिक है, ठीक है, you are very pragmatic बोल सकते हैं कि आप बहुत व्यवहारिक हैं। इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। प्लेफुल लिखा हुआ है सर, इसका मतलब भी बता दीजिए। प्लेफुल का मतलब होता है चंचल।
और यहाँ पर एक और वर्ड आपके सामने कॉजल लिखा हुआ है। कॉजल का मतलब होता है कारण बताने वाला और क्लेवर का मतलब आपको पता है। बढ़ेंगे फिर नेक्स्ट वर्ड की तरफ और नेक्स्ट वर्ड जो है वो लिखा हुआ है सैल्यूटरी। सैल्यूटरी का मतलब होता है लाभदायक, जिसको आप हितकर बोल सकते हैं, जो हित चाहने वाला हो, भलाई चाहने वाला हो, जो लाभ वाली चीज़ें हो। तो अगर आपने वोकैबुलरी बाय Sudheer Pandey वाली वीडियो देखी होगी, वो प्लेलिस्ट देखी होगी, तो इसका आंसर आप बिल्कुल सटीक दे पाएंगे कि सर ऑप्शन नंबर डी होगा बेनिफिशियल। सर हमें इसलिए पता चल गया क्योंकि यहाँ पर बेने शब्द लिखा हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं बेने एक रूट वर्ड है और बेने का मतलब होता है, अगर ये शब्द कहीं पे लग गया बेने, ये या अगर कहीं पे लगा तो बेने का मतलब होता है कोई भी लाभ वाली चीज़ या कोई भी हित वाली चीज़ बताता है। तो बेनिफिशियल का भी मतलब होता है लाभदायक या कि फिर हितकर। और देख सकते हैं कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर और एक देख सकते हैं प्रीमेच्योर लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है असामयिक। ऑप्शन नंबर ए में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक और ऑप्शन है टेरिबल, बहुत बार एग्जाम में देखने को मिला है। टेरिबल का मतलब होता है भयानक, टेरिबल भयानक, याद रखेंगे। डिजास्ट्रस का मतलब क्या होता है सर? ऑप्शन नंबर सी, इसका मतलब होता है विनाशकारी, जिसको क्रिटिकल भी बोल सकते हैं। तो ये आज के पांच साइनोनिम के आपके लिए वर्ड, देखिए पांच तो बताते हैं, पांच के साथ सभी ऑप्शन भी एक्सप्लेन कर देते हैं जो आपके लिए कठिन होता है। तो कम से कम एक वीडियो में दस से पंद्रह आपको वर्ड मिलते हैं, इनको आप लिखिए, प्रैक्टिस कीजिए और याद कीजिए। और चूंकि ये आप जब भी कभी भी कहीं भी, भी प्रैक्टिस सेट अगर सॉल्व करेंगे या कि फिर एग्जाम में जाएंगे तो ये वर्ड आपको हूबहू देखने के लिए मिलेंगे। अभी वक्त है तो वक्त में आपको ये जो वोकैबुलरी का सेशन है साइनोनिम एंटोनिम, यही ज़्यादा कठिन होता है बच्चों को। इडियम फ्रेज की तो मैं गारंटी लेता हूँ और वन वर्ड की तो बहुत आसानी से याद हो जाते हैं, क्योंकि उनके पीछे कहानियाँ होती हैं, कहानियों को जोड़ करके आप याद कर लेते हैं, उनके उनको हम एक्सप्लेन करेंगे घटनाओं से आधारित, घटनाओं से जोड़ जोड़ कर। लेकिन जो वर्ड्स होते हैं इनके लिए बहुत ही कम ट्रिक बन पाती हैं और ट्रिक मौके पर काम भी नहीं आती हैं, जो इनके लिए पर्टिकुलर ट्रिक बनता है। जैसे आंटी को मैंने बताया था कि dainty, aunty you are looking dainty, तो इस प्रकार से जैसे एक और वर्ड मैंने बताया था आपको डेलीजेंट का मतलब मेहनती होता है, दिल्ली के एजेंट बहुत मेहनती होते हैं, that is diligent. तो कुछ ही ऐसे वर्ड है जिनके ट्रिक बन पाते हैं, तो जिनका ट्रिक बन पाएगा उनका बनाकर आपको बताया जाएगा, लेकिन कुछ ज़बरदस्ती ट्रिक नहीं बनाया जाएगा। ज़बरदस्ती वाला ट्रिक जो है वो आपको बहुत कंफ्यूज करता है, तो जो ट्रिक सिंपली बन जाएगा वही बनाया जाएगा। तो इसलिए अभी आपको, आपके पास बिल्कुल वक्त है और आप इन जो शब्द हैं इन शब्दों से खेलिए। आप अपने रफ पे पेन उठा करके रोज कम से कम दस से पंद्रह से बीस से वर्ड क्या करिए, आप उसको लिखिए। लिखने से क्या होगा कि आपकी स्पेलिंग भी इंप्रूव होगी और साथ ही साथ ये वर्ड्स भी आपको याद होते जाएंगे। उम्मीद है कि आप मोटिवेशन के साथ अपनी तैयारी कर रहे होंगे। आने वाला साल आपका है और उसे आपका ही बनाना है, आपको इतनी मेहनत करनी है। तो मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।